हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best cheapest web hosting. तो दोस्तों आज की वीडियो में बहुत ही सस्ता और एकदम परफेक्ट वेब होस्टिंग बताने वाला हूं मैं आपको, और साथ में एक डिस्काउंट लिंक भी दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसको जो आप परचेस कर सकते हैं आपको मिलेगा टोटल 90% का डिस्काउंट और साथ में Free Domain और भी बहुत कुछ है जिसके बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए डिस्काउंट लिंक पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आप पहुंच जाओगे इस वेबसाइट पर, और डिस्काउंट लिंक के थ्रू आपको मिलेगा ये कि आपको यहाँ पे डायरेक्टली मिलता है 90% का ऑफ। इसके अलावा आपको मिलेगा Free Domain, और अगर आप हमारे लिंक के थ्रू परचेस करते हो और परचेस करने के बाद जो आपका रेसिप्ट आता है, अगर वो रेसिप्ट आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल आईडी पे मुझे भेजते हो तो मैं अगले 48 घंटे के अंदर अंदर आपको एक प्रीमियम ब्लॉग थीम दूंगा जो कि न्यूज़पेपर रहने वाला है, ठीक है। और दूसरा है एलिमेंटर प्रो प्लगइन, और ये दोनों थीम और प्लगइन आप जितने चाहे उतने वेबसाइट्स में यूज कर सकते हो, लाइफ टाइम यूज कर सकते हो, आपके लिए हमेशा हमेशा ये फ्री रहने वाला है, ठीक है गाइस। ये प्रीमियम प्लगइन्स है दोनों, एक एलिमेंटर प्रो तो प्रीमियम है ही, आप अच्छी तरीके से जानते हो, न्यूज़पेपर प्रीमियम थीम आपको मैं अलग से दे रहा हूँ, ठीक है। ये दोनों आपको मिलेंगे, बस आपको मुझे परचेस करते ही रेसिप्ट का स्क्रीनशॉट लेकर मुझे मेल कर देना है। मैं ईमेल आईडी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उस, आप मेल कर सकते हो। फिर मैं आपको उसी ईमेल आईडी पर, जिस ईमेल आईडी से आपने मुझे मेल किया है, आपको मैं 48 घंटे के अंदर अंदर थीम और प्लगइन दोनों दे दूंगा। तो ये फायदे होंगे आपको हमारे लिंक के थ्रू परचेस करने से। अब सभी लोग जब होस्टिंग परचेस करते हैं तो देखते हैं कि सस्ते से सस्ता होस्टिंग परचेस किया जाए, ठीक है। ये ढूंढते हैं कि इससे भी सस्ता है क्या, इससे भी सस्ता है क्या। गाइस यहां पर मैं कहूंगा कि सस्ता होस्टिंग देखना बेवकूफी है, ऐसा तो मैं नहीं बोलूंगा, क्योंकि पैसे जहां जहां बच रहे हैं वहां बचाने चाहिए, ठीक है, ताकि और बेटर जगह पर हम उसको इन्वेस्ट कर पाए, है ना। इसीलिए नहीं कि बस पैसे बचाना है, इसीलिए क्योंकि हम उसको और बेटर जगह पे इन्वेस्ट कर पाए, ये ज्यादा जरूरी है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी भी इंडियन कंपनी से होस्टिंग ले लो जो आपको बहुत ही कम प्राइस में देता है। तो और कुछ कंपनीज आपको लगता है कि इंडियन है लेकिन इंडियन होती नहीं है, और कुछ कंपनीज एक्चुअल में इंडियन होती है और बहुत कम प्राइस में देते हैं, वो उसको हम एक कंपनी नहीं बोल सकते। एक पर्टिकुलर बंदा घर बैठे बैठे अपना होस्टिंग बेच रहा होता है जिसके पास किसी तरह का कोई सपोर्ट नहीं होता है, तो वो जो कंपनी होती है या फिर वो एक पर्टिकुलर बंदा होता है, आपको होस्टिंग पर महीने 10 रुपए 20 रुपए में दे देगा, लेकिन आपको किसी तरह का कोई सपोर्ट बाद में मिलेगा नहीं, क्योंकि वो सिर्फ पैसे कमाने के लिए बैठे, वो कंपनी बनने के लिए नहीं बैठे, ठीक है, फर्क पड़ता है। तो गाइज यहां पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे होस्टिंग कंपनी की जो मार्केट में सबसे आगे चल रही है और प्राइस भी बहुत ज्यादा नहीं है, है ना। अगर आप इसके प्राइस को सबसे बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ अगर आप कंपेयर करोगे तो उनसे कम रहेगी इसकी प्राइस, ठीक है। तो मैं ऐसी कंपनी बताने जा रहा हूं और ये कंपनी है वर्पेक्स, ठीक है। अब वर्पेक्स के अगर आप पूछोगे क्या ये एक इंडियन कंपनी है, तो गाइज नहीं है। मैं क्लियरली आपको बोल रहा हूँ, ये एक इंडियन कंपनी नहीं है। इंडियन कंपनी तो होस्टिंगर भी नहीं है, इंडियन कंपनी तो ब्लू होस्ट भी नहीं है, इंडियन कंपनी तो बिग रॉक भी नहीं है, ठीक है। इंडियन कंपनी नेम चीप भी नहीं है, इंडियन कंपनी साइट ग्राउंड भी नहीं है, ठीक है। <laughs> बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसको आप इंडियन कंपनी समझ के होस्टिंग लेते होंगे, उनमें से कोई भी कंपनी इंडियन नहीं है, ठीक है। ये रियलिटी है। हाँ, डेफिनेटली आपको इंडियन रुपीज में आप पे कर सकते होंगे वहां पर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो एक इंडियन कंपनी है, ओके। आप उसको हर एक कंपनी का आप सर्च करके देख सकते हो कि कहाँ की कंपनी है तो पता चल जाएगा, लेकिन रियलिटी यही है। अगर आप जो परचेस कर रहे हो उनमें से कोई भी इंडियन कंपनी नहीं है तो इस कंपनी में क्या दिक्कत है, है ना, जहां पर आपको सबसे कमाल की परफॉर्मेंस मिलेगी और वो भी क्लाउड सर्वर पे मिलेगी। पूरी की पूरी कंपनी ही क्लाउड सर्वर पे काम करती है। शेयर्ड होस्टिंग ले लो क्लाउड सर्वर मिलेगा, वर्डप्रेस होस्टिंग ले लो क्लाउड सर्वर मिलेगा, क्लाउड होस्टिंग ले लो क्लाउड सर्वर मिलेगा, रीसेलर होस्टिंग भी क्लाउड सर्वर पे और बीपीएस वगैरह सब कुछ आपको क्लाउड सर्वर पे मिल रहा है। तो मतलब आपको हर जगह हंड्रेड परसेंट अप टाइम मिल रहा है इस कंपनी में। तो आप अपना पैसा हर किधर लगाओ, इससे अच्छा तो मेरे हिसाब से आपको यहां लगाना चाहिए, क्योंकि देखो पैसा जब आप ऑनलाइन कुछ भी स्टार्ट करते हो ना तो पैसा सिर्फ दो जगहों पे लगाना चाहिए, एक है होस्टिंग और दूसरा है आपके कैंपेन्स में, मतलब जो आप एड्स रन करते हो। ये दो जगह आपको पैसा लगाना चाहिए, बाकी सब जगह आपकी मेहनत होनी चाहिए, कंटेंट लिखने में और इन सब चीजों में आपकी मेहनत होनी चाहिए। लेकिन पैसा आपको मेनली सिर्फ होस्टिंग में लगाना है और एड कैंपेन में लगाना है। ये दो जगह ऐसी होती है जहां पर आपको, और होस्टिंग में तो आपको लगाना ही लगाना है क्योंकि उसके बिना तो आप शुरू नहीं कर सकते। एड कैंपेन में लगाना नहीं लगाना आपकी चॉइस है, है ना। अगर आप चाहते हो कि जल्दी से पैसा बनना शुरू हो तो आपको ऐड चलाने पड़ेंगे, क्योंकि एसईओ में तो टाइम लगता है। ये तो आप सभी को पता ही होगा, जिन लोगों ने टेस्ट एंड ट्राई किया होगा उन सबको पता होगा कि एसईओ करना है और अच्छे तरीके से अर्निंग करनी है तो कम से कम 18 से 20 महीने आपको काम करना पड़ेगा। नहीं तो गाइज एसईओ से तो कुछ नहीं होने वाला। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि एक महीने, दो महीने, तीन महीने, छह महीने, तो मैं रियलिटी बता रहा हूं आपको, सब जने नहीं बताते आपको, है ना। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं मेन चीज पे। तो यहाँ पे ये कंपनी है वर्पेक्स, और इस कंपनी के बारे में कुछ भी हम डिटेल में आगे बढ़ने से पहले हम इसका सबसे पहले रिव्यू देखेंगे। ट्रस्ट पायलट पे आप इसका रिव्यू देख सकते हो, 4.8 है, ठीक है। लेकिन ये साइट पे बता रहे हैं, हम ऐसी चीज देखेंगे जो साइट पे नहीं है। हम देखेंगे होस्ट एडवाइस पे। होस्ट एडवाइस एक ऐसी कंपनी है जहां पर सिर्फ और सिर्फ होस्टिंग कंपनी के रिव्यूज डाले जाते हैं, ठीक है। और एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू डाल भी नहीं सकता यहाँ पे, चाहे वो अच्छा डाले या खराब डाले। तो कोई भी जानबूझ के कंपनी को ज्यादा अच्छे रिव्यूज डाल के कंपनी को अच्छा नहीं बना सकता है यहाँ पे, और ना ही कोई बहुत ज्यादा खराब रिव्यू डाल के कंपनी को खराब बना सकता है। जो भी डालना है एक रिव्यू में डालना है, भले अच्छा डालो या खराब। तो उस हिसाब से अगर हम देखें यहाँ पर तो एक जेन्युइन रिजल्ट हमें मिलता है। तो हम यहाँ पे देखेंगे वर्पेक्स होस्टिंग, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 4.8 का यहाँ पर रिव्यू है यहाँ पर, तो इसका मतलब बहुत ही तगड़ा रिव्यू। 5, ये जो 4.8 है ये 5 में से 10 में से नहीं है <laughs> तो यहाँ पे 5 स्टार रिव्यूज है, ठीक है। तो 4.8 रिव्यूज इसको यहाँ पर मिलता है। सर्वर चेक कर लेते हैं, अब यहाँ तक आई है तो एग्जैक्ट सिटी, कौन सा सिटी में सर्वर है ये बताता है। New York, Toronto, San Francisco, Sao Paulo, London, Amsterdam, Frankfurt, Mumbai, Bangalore, Singapore, Sydney, Jakarta, Moscow, Dublin, इन सभी जगहों पर इसके जो है आपको सर्वर्स देखने को मिल जाते हैं। ये पर्टिकुलर सिटीज है, आप कंट्री वाइज भी देख सकते हो सर्वर। अब आप यहाँ पे देख सकते हो Dallas, Canada, New York, London, Frankfurt, India, Singapore, Australia, ठीक है। आप कंपनी वाइज भी यहाँ पे देख सकते हो और इनके अंदर जो जो सिटीज है वो आपको अलग से बताया जाता है। चलो अब ये बातें हमने कर ली। यहाँ पर आप देख सकते हो ये फिर से थोड़ा सा और लोकेशंस, माइग्रेशन, सब चीजें यहाँ पर बता देखिए आपको, इसको आराम से बैठ के पढ़ लेना, हालांकि कोई जरूरी नहीं है, सब कुछ मैं वीडियो में बताने वाला हूँ आपको। चलो अब क्या करते हैं, हमने रिव्यूज देख लिया, हमने सर्वर लोकेशंस देख लिया, ठीक है। अब इधर हमको देखना है कि जो प्लान्स है यहाँ पे, जो एग्जैक्टली प्लान्स है वो क्या क्या। रीसेलर होस्टिंग उन लोगों के लिए है जो घर बैठे बैठे अपना होस्टिंग कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं और अर्निंग करना चाहते हैं, ठीक है। उस टाइम भी जो आपको सपोर्ट मिलेगा, वो सारी चीजें जो मिलती है वो, वो पर्टिकुलर वो लोग नहीं देते आपको। उस टाइम कुछ भी दिक्कत होती है तो वो लोगों को भी आगे वर्पेक्स से ही बात करनी पड़ती है, फिर जाके चीजें सही होती है, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी होस्टिंग कंपनी खोल के बैठे हैं वर्पेक्स से रीसेलर होस्टिंग लेकर, ठीक है, और बहुत सारे अलग अलग कंपनी से रीसेलर होस्टिंग लेकर करते हैं। और मैंने भी आपको बताया हुआ रीसेलर होस्टिंग से आप कितना पैसा कमा सकते हो, ठीक है। उस वीडियो का भी लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप अपना होस्टिंग कंपनी स्टार्ट करना चाहते हो तो आप ये चीज कर सकते हो, ठीक है। जो लोग ऐसा करते हैं वो गलत नहीं कर रहे हैं, मैं कहने का मतलब ये नहीं जो लोग ऐसा करते हैं वो गलत नहीं कर रहे, क्योंकि वो लोग क्या कर रहे हैं, एक अच्छी कंपनी से रीसेलर होस्टिंग खरीद के आगे बेच रहे हैं, ठीक है। आपको डायरेक्ट सपोर्ट नहीं देंगे वो, बस आप लोग जो उनसे खरीदते हो उनको आपको डायरेक्ट सपोर्ट नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप उनसे कॉन्टैक्ट करते हो तो वो आगे वर्पेक्स जैसी बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती हैं जो रीसेलर होस्टिंग बेचते हैं उनसे बात कर कर फिर आपके इश्यू को रिजॉल्व करेंगे, तो उसमें टाइम लग सकता है, है ना। लेकिन ये पता करना बहुत मुश्किल है कि कौन सी कंपनी है और कौन से रीसेलर वाले जो होस्टिंग बेचते हैं वो है, ठीक है, थोड़ा मुश्किल हो जाता है कहना। और अब दूसरा होता है वर्डप्रेस होस्टिंग, शेयर्ड होस्टिंग और क्लाउड होस्टिंग। अब गाइस यहाँ पे मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, देखो मैं एकदम जो है ट्रांसपेरेंसी रखता हूँ हर चीज की। अब क्योंकि ये कंपनी क्लाउड सर्वर पे काम करती है तो आप यहां से कोई भी होस्टिंग ले लो, आपको 100% अप टाइम मिलेगा। और क्लाउड सर्वर पे कोई कंपनी अगर काम करती है तो वो इसीलिए करती है ताकि वो 100% अप टाइम अपने यूजर्स को दे पाए।
तो अब यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता कि आप वर्डप्रेस होस्टिंग लेते हो, शेयर्ड होस्टिंग लेते हो, क्लाउड वेब होस्टिंग, तीनों सेम है, इन तीनों में कोई डिफरेंस नहीं है, रियलिटी ये है। अब आप सोच रहे होंगे डिफरेंस नहीं है तो तीन अलग अलग पेज बनाने की जरूरत क्या पड़ेगी। गाइस देखो एसईओ, इसका सबसे बड़ा रीजन होता है एसईओ। ये भी एक होस्टिंग कंपनी है, बाकी इतने सारे होस्टिंग कंपनी, अगर ये लोग भी चाहते हैं कि ये गूगल पर रैंक हो तो इन्हें ये सारे पेजेस बनाने पड़ेंगे, है ना, बिना बनाए नहीं हो सकता। अभी जैसे मुझे मान लो कि वर्डप्रेस होस्टिंग लेना है और मैं यहाँ पर आके देख रहा हूँ कि खाली क्लाउड होस्टिंग है, तो मैं लूंगा क्या यहाँ से होस्टिंग? नहीं लूंगा ना, मैं तो देखूंगा कौन से कंपनी वर्डप्रेस होस्टिंग दे रही है, तो मैं वर्डप्रेस होस्टिंग यहाँ पर दिख गया तो मैं लूंगा, नहीं तो लूंगा। सबको आइडिया थोड़ी है कि यहाँ पे सारी चीजें सेम है, वो तो हम लोगों को पता रहता है क्योंकि हमने कंपनी से डायरेक्ट बात की हुई है, ठीक है। तो इसीलिए हमको पता रहता है कि तीनों होस्टिंग प्लान जो है वो बिल्कुल सेम है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। और प्राइस देख लो आप, प्राइस में भी कोई डिफरेंस नहीं है। सबसे महंगा क्लाउड होस्टिंग होना चाहिए, 2.99 है यहाँ पे। वर्डप्रेस होस्टिंग देख लेते हैं और शेयर्ड होस्टिंग भी देख लेते हैं। देखो ये वर्डप्रेस होस्टिंग प्लान है 2.99, 4.99, 8.99। ये शेयर्ड होस्टिंग है 2.99, 4.95 और 8.99। और ये क्लाउड क्लाउड होस्टिंग प्लान है, ये भी 2.99, 4.99, 8.9। तो आप आराम से चेक कर सकते हो, तीनों में कोई डिफरेंस नहीं, सारे प्लान चेक कर लो, मोर फीचर्स चेक कर लो, सब कुछ चेक कर लो, कोई डिफरेंस नहीं है इसके अंदर, ठीक है। और किसी तरह का बैक में भी कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको, तो इसीलिए आप इनमें से कोई भी ले सकते हो। अब मन की तसल्ली के लिए क्लाउड वेब होस्टिंग ले लेना, क्योंकि अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार क्लाउड वेब होस्टिंग नहीं लेंगे तो हंड्रेड परसेंट अप टाइम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ऐसा कहीं अगर आपको मन में लगता है तो क्लाउड वेब होस्टिंग ले लो, क्या फर्क पड़ता है, है ना। तो ठीक है, वैसे ये चीज आप कर सकते हो। बाकी तीनों बिल्कुल सेम है, एग्जैक्ट सेम है, ठीक है। अब चलो बात करते हैं यहाँ पर हमें प्लान्स में क्या क्या मिलता है, कौन सा प्लान लेना चाहिए और कितने टाइम के लेना चाहिए, ये सब चीजों के बारे में डिस्कस डिस्कस कर लेते हैं। देखो अभी क्या है कि जिन लोगों को पता है होस्टिंग खरीदना कैसे, कौन सा प्लान लेना, जिन लोगों ने डिसाइड कर लिया उनके लिए तो देखो एक वीडियो है जो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, खरीद के बताया, how to buy web hosting from Verpex. आप यूट्यूब पे कीवर्ड सर्च करो how to buy web hosting from Verpex, ये वर्पेक्स टाइप करना, ठीक है। और यहाँ पर ये फर्स्ट वीडियो जो आपको दिख रहा है ये हमारा वीडियो है how to buy web hosting from Verpex. ये मैंने पांच महीने पहले अपलोड किया था, सात हजार व्यू है इस पे। तो आप इस वीडियो को देख के सीख सकते हो और आप डायरेक्टली या फिर इस वीडियो के साथ साथ आप फॉलो कर सकते हो और आप परचेज कर सकते हो वर्पेक्स होस्टिंग, ठीक है। चलो उसके अंदर भी जो लिंक मिलता है ना वो भी नाइन्टी परसेंट डिस्काउंट वाला ही लिंक है, तो आप वो कर सकते हो। चलो अब ये हो गया काम। अब आगे बात करते हैं कि प्लान्स में कौन सा प्लान ले, क्या करना चाहिए। देखो यहां पर आपके पास तीन ही प्लान है, ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, ब्रॉन्ज, सिल्वर और गोल्ड। अब इनके अंदर जो मेन डिफरेंस है कि ब्रॉन्ज, अगर आपको एक ही वेबसाइट होस्ट करना है, यानी कि अगर एक ही ब्लॉग बनाना है, एक ही बिजनेस वेबसाइट या फिर एक ही ई कॉमर्स वेबसाइट आपको बनाना है, तो सीधा सीधा आपका जवाब है ब्रॉन्ज ले लो, सबसे सस्ता यही पड़ने वाला है। अगर आपको एक से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करना है तो आप ये वाला ले लो, क्योंकि आपको यहाँ पे सौ वेबसाइट होस्ट करने को मिलता है। अब आप भले सौ करो भले दो करो, आपको यही प्लान लेना पड़ेगा क्योंकि यही ऑप्शन है। तीसरा है गोल्ड। अब गोल्ड में इसको क्यों लें, इस प्लान को क्यों लें, इसका कोई बहुत बड़ा जवाब तो मेरे पास नहीं है, क्योंकि अनलिमिटेड वेबसाइट किसी को चाहिए नहीं, अनलिमिटेड बैंडविड्थ तो सबसे सस्ते वाले प्लान में भी सौ जीबी का एनवीएमई एसएसडी, और मैं तो कहता हूँ कि क्या जरूरत नहीं पड़ती यार, तीन जीबी से ऊपर किसी को जरूरत पड़ती नहीं है, रियलिटी ये है, है ना, किसी को जरूरत नहीं पड़ती तीन जीबी स्टोरेज। अब यहाँ पे तीस भी ले, पचास भी ले, सब खाली पड़े रहते हैं, कोई काम नहीं आता है। तो ऐसे में इस प्लान को लेने का रीजन है 35 एंट्री प्रोसेस। अगर कोई इस प्लान को खरीदना चाहता है तो इस एंट्री प्रोसेस को देख के इसके बेसिस पे आप खरीद सकते हो इस प्लान को, वहां आपको पावर देखने को मिलेगी, ठीक है। चलो अब बाकी तो सिल्वर प्लान और इसमें दोनों में आपको रैम टू जीबी और core CPU two, two core CPU मिल जाता है, और यहाँ पर भी टू जीबी रैम और टू कोर सीपीयू मिल जाता है। जो फर्क है वो एंट्री प्रोसेस में आता है, ठीक है। चलो अब बाकी चीजों के बारे में बात कर लेते हैं कि नॉर्मली आपको क्या क्या चीजें मिलती है। देखो पहले प्लान में आपको एक वेबसाइट अनलिमिटेड बैंडविड्थ, थर्टी जीबी का एसएसडी स्टोरेज, एसएसडी नहीं एक्चुअल में एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, इन चीजों का आपको ये छोटी छोटी चीजें होती है अपन ध्यान नहीं देते हैं। आप किसी भी कंपनी में जाके देखना कि वो लोग एसएसडी स्टोरेज देते हैं कि एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज देते हैं। कुछ लोग लिखते हैं एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, ठीक है। तो आप देखना अगर महीने के कम से कम आपसे 180 या 200 रुपए नहीं लिए जा रहे हैं तो इसका मतलब यह है, सीधा सीधा जिसका जवाब यह है कि वो ऐसे एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज हो ही नहीं सकता, वो खाली लिख रहे हैं एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज। तीन डॉलर का मतलब क्या होता है? तीन डॉलर का मतलब होता है eighty eighty eighty, two forty rupees, ठीक है। तो मिनिमम टू फोर्टी रुपीज जो है यहाँ पर आपसे हर महीने लिए जाएंगे, तभी वो आपको एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज दे सकते हैं, नहीं तो नहीं दे सकते। ये रियलिटी है, है ना। डेली बैकअप दे रहे हैं, तीस दिन तक आपके बैकअप को रखा जाएगा, यानी कि थ्री, यानी कि थर्टी इंटू थर्टी आपके लिए छह सौ जीबी स्टोरेज हमेशा खाली रहता है आपके बैकअप्स रखने के लिए। अब भले आप तीन जी, थर्टी जीबी में से तीन जीबी भरो, भले एक जीबी भरो, दो जीबी भरो, कितना ही भरो, लेकिन आपके लिए उनको हमेशा छह सौ जीबी खाली रखना पड़ता है, है ना। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन बन जाता है यहाँ पर कि थर्टी इंटू थर्टी, यानी कि आप अगर मान के चलते हैं यहाँ पे छह सौ नहीं नौ सौ जीबी आपके लिए खाली रखना पड़ता है, सॉरी जो है नौ सौ जीबी आपके लिए हमेशा उनको खाली रखना पड़ता है। तो नौ सौ जीबी खाली रखने के लिए भी तो पैसा चाहिए ना, तो बस वो चक्कर पड़ता है। अभी आप भले इसमें एक जीबी भरो, क्या पता आपने आज शाम तक पूरा तीस जीबी भर दिया तो वीडियो वगैरह डाल के, ऐसा भी तो हो सकता है। तो उन लोगों को हमेशा नौ सौ जीबी आपके लिए खाली रखना पड़ता है। तो इतना खाली रखने पर आपको क्या वो दस रुपए में दे देंगे महीने के, बीस रुपए में दे देंगे? नहीं दे सकते यार, कोई नहीं दे सकता, ठीक है। तो ये कंपनी आपको दो सौ चालीस रुपए आपसे ले रही है और तब जाके आपको थर्टी जीबी स्टोरेज दे रही है और हर रोज आपका डेली बैकअप लेकर रखेगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ये ट्वेंटी वन डॉलर जो लिखा हुआ ना मार्केट में, इतना पैसा मार्केट में लगता है इसको करने के लिए, लेकिन ये कंपनी आपसे लेती नहीं है, फ्री में देती है आपको। फ्री माइग्रेशन है, Free SSL सर्टिफिकेट है, Free Domain मिल जाता है, लाइट स्पीड वेब सर्वर मिल जाता है। लाइट स्पीड वेब सर्वर कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। अब आपको लग रहा होगा लाइट स्पीड वेब सर्वर क्या चीज है ये। लाइट स्पीड वेब सर्वर जब आपको मिलता है तो समझ लेना कि दुनिया का सबसे फास्टेस्ट सर्वर आपको मिल चुका है, ठीक है। अब इसमें दो चीजें और है, एल एस कैशे, मतलब आपको एक कैशे भी मिलता है जो कि आपकी वेबसाइट की स्पीड को और ज्यादा बढ़ा देता है, और इससे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्विक सीडीएन। जब आपको लाइट स्पीड सर्वर दिया जाता है तो साथ में आपको क्विक सीडीएन भी दिया जाएगा। तो क्विक सीडीएन से क्या रहता है, आपकी वेबसाइट की स्पीड 25 गुना बढ़ जाती है। और ये चीज सिर्फ सीडीएन ही कर सकते हैं और कोई भी होस्टिंग फीचर्स इसको नहीं कर सकता। जो भी कंपनी आपको सीडीएन दे रही है, कहने का मतलब ये है कि सीडीएन आपके वेबसाइट की स्पीड को 25 गुना डायरेक्टली बढ़ा देगा और ये करेक्ट है। कोई भी सीडीएन ले लो आप, वो करेगा, ठीक है। हाँ, कुछ सीडीएन क्या है हमेशा काम करते हैं, कुछ सीडीएन हमेशा काम नहीं करते। अगर ऐसे में अगर हम देखें तो क्लाउडफ्लेयर और क्विक सीडीएन, ये दो सीडीएन ऐसे हैं जो वेल एस्टेब्लिश सीडीएन है और हमेशा काम करते हैं। तो आपको यहाँ पे मिलता है क्विक सीडीएन। और सी पैनल आपको मिल जाता है, वो भी ओरिजिनल वाला, ठीक है। 45 डेज की मनी बैक गारंटी मिल जाती है, 1 कोर सीपीयू, 30 एंट्री प्रोसेसर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये प्लान बहुत ही तगड़ा प्लान है। ये ब्रॉन्ज प्लान भले ही सस्ता दिखेगा आपको, लेकिन ये बहुत ही तगड़ा प्लान है, ठीक है। अब इससे थोड़ा ऊपर अगर आपको दूसरा वेबसाइट होस्ट करना है तो सिल्वर ले लो। यहाँ पर आपको टू जीबी रैम और टू कोर सीपीयू मिलेगा। यहाँ पे वन जीबी रैम और वन कोर सीपीयू मिल रहा था, यहाँ पे टू जीबी रैम और टू कोर सीपीयू मिलेगा, ठीक है। जो कि ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात होती है, क्योंकि रैम टू जीबी रैम या थ्री जीबी रैम मोबाइल में आपको ऐसा लग रहा होगा तो कम है यार, कितना कम है, लेकिन होस्टिंग में टू जीबी रैम और थ्री जीबी रैम से ऊपर कुछ होता ही नहीं है, है ना, कुछ होता ही नहीं है। अगर इससे ऊपर जाना है तो आपको महीने के हजार, दो हजार, पच्चीस हजार के आसपास आपको पैसे देने पड़ते हैं, है ना। तो वो चीज रहती है। और टू कोर सीपीयू आपको मिलता है, दो दो सीपीयू की ताकत आज तक सिर्फ होस्टिंग वाले ही देते हैं और कोई नहीं देता। अब होस्टिंग में टू कोर सीपीयू का मतलब क्या होता है, दो दो ब्रेन। देखिए आपके सामने एक लैपटॉप होगा या कंप्यूटर होगा, उसका एक सीपीयू होगा। सीपीयू क्या रहता है, कंप्यूटर का ब्रेन होता है। अब आप सोचो दो दो ब्रेन मिल जाते हैं आपको, तो वो फर्क पड़ जाता है। इतना ज्यादा पावर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इस प्लान में, इसीलिए सिल्वर प्लान बहुत ही खास हो जाता है। अब इसका आता है गोल्ड प्लान, सब कुछ बिल्कुल सेम है, बस 35 एंट्री परसेंट मिल जाता है और 100 जीबी यहाँ पर आपको स्टोरेज मिलता है और अनलिमिटेड वेबसाइट आप इसको होस्ट कर सकते हो। तो अगर आपका कोई स्कूल है, कॉलेज है, कोई इंस्टीट्यूट वगैरह है, तो आप ये वाला प्लान ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने आपको सारी चीजें समझा, बाकी सब चीजें बिल्कुल सेम है। अब समझने की बात यह है कि कितने टाइम के लिए ले, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस पूरे वीडियो में। गाइस देखो, यहां पर सबसे पहले बताता हूं कि कौन सा आपको नहीं लेना है। मंथली पे क्लिक करते हैं। देखो मंथली में अब आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे 0.59 डॉलर पर मंथ। यहाँ पे क्या है, 0.59 डॉलर पर मंथ है। रिन्यूज एट 5.90 डॉलर पर मंथ। ये पढ़ना ज्यादा जरूरी है। पहले महीने तो आपसे इतना ही पैसा लिया जाएगा, ठीक है, यानी कि सिर्फ आधा डॉलर, चालीस पचास रुपए। दूसरे महीने आपको सीधे छह डॉलर लिए जाएंगे आपसे, अगर आप मंथली लेते हो तो। ये मैं कह रहा हूं मंथली लेते हो तो, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आप ट्रायल वगैरह देखना चाहते हो तो वो एक अलग बात है, लेकिन उसके बाद आपको तो पूरा ये 12 मंथ का लेना ही पड़ेगा, नहीं तो क्या 12 मंथ का सस्ता पड़ता है और मंथली बहुत महंगा पड़ जाएगा। बताता हूँ, कैलकुलेशन करके दिखाता हूं मैं आपको। अब जैसे आपने पहले महीने के लिए आधे डॉलर में ले लिया, ठीक है, बहुत कम है। दूसरे महीने से लेकर 11 महीने तक आपने ये वाला अमाउंट दिया तो कितना होगा देख लेते हैं। 5.90 इंटू इलेवन, ग्यारह महीने तक अगर आप 5.90 डॉलर देते हो तो चौसठ डॉलर हो जाते हैं, प्लस प्लस कर लेते हैं हम इसके साथ में पॉइंट फाइव नाइन, ठीक है। अब देखो sixty five point four nine dollar आप एक साल का देने वाले हो अगर आप एक एक महीना करके होस्टिंग लेते हो तो। अब दूसरी चीज आती है यहां पर कि अगर आप पूरे साल का एक साथ लेते हो, यानी कि ट्वेल्व मंथ वाला ले लेते हो, तो टू पॉइंट नाइन नाइन, अब आप हर महीने two point nine nine dollar देने वाले हो, करेक्ट। अब ये चीज चेक कर लेते हैं, two point nine nine into twelve, हर महीने टू पॉइंट नाइन नाइन है, लेकिन आप एक साथ दे रहे हो, पूरे साल का एक साथ दे रहे हो, तो आपको सिर्फ पैंतीस डॉलर देने हैं। तो कहने का मतलब यह है अगर आप पूरे साल का एक साथ लोगे तो आपको पैंतीस डॉलर देना है, और अगर आप एक एक महीने करके लोगे तो आपको पैंसठ डॉलर देना है, तीस डॉलर ज्यादा देना पड़ेगा आपको अगर आप एक एक महीने करके लो। तो ये चीज, ये थोड़े से डिस्काउंट के चक्कर में, शुरू में पहले महीने के डिस्काउंट के चक्कर में आप पूरे साल में तीस डॉलर गवा दोगे, तो ये चीज आपको नहीं करनी है। एक साल का ले लो, सस्ता पड़ेगा, और तीन साल का लेते हो तो और भी ज्यादा सस्ता पड़ेगा। पहले टू पॉइंट नाइन नाइन था, यहाँ पे टू पॉइंट सेवन जीरो हो गया, यहाँ पर फोर पॉइंट नाइन नाइन था, यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव जीरो हो गया, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट थ्री जीरो डॉलर का हर महीने आपको फायदा होगा, यहाँ पे पॉइंट फाइव जीरो डॉलर का हर महीने फायदा होगा, और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव जीरो डॉलर का हर महीने फायदा होगा। यानी कि हर महीने आप मान के चलो डेढ़ डॉलर, डेढ़ डॉलर का मतलब आज के रेट में एक सौ बीस रुपए होते हैं। हर महीने आप कम से कम एक सौ बीस रुपए बचाते हो, एक सौ बीस नहीं कहूंगा, एक सौ चौबीस रुपए, एक सौ चौबीस रुपए आप हर महीने बचा सकते हो अगर आप एक गोल्ड वाला प्लान लेते हो तो, ठीक है। तो अगर आप तीन साल के लेते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप गोल्ड वाला प्लान ले लो, और अगर आप एक साल का लेते हो तो आप ब्रॉन्ज या सिल्वर कोई भी ले सकते हो। और अब आपको बस ध्यान ये देना कि आपको एक वेबसाइट चाहिए या फिर एक से ज्यादा वेबसाइट चाहिए। अगर आपको एक से ज्यादा वेबसाइट चाहिए तो आपको सिल्वर वाला प्लान लेना है, और अगर आपको एक ही वेबसाइट चाहिए तो आप ब्रॉन्ज वाला प्लान ले सकते हो, ठीक है गाइस। तो मैंने आपको अभी सारी चीजें क्लियर कर दी, कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। डिस्काउंट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके वहां से परचेस कर सकते हो। नाइंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, Free Domain मिलेगा, और अगर आप मुझे रेसिप्ट ईमेल कर देते हो तो मैं आपको एलिमेंटर प्रो प्लगइन भी बिल्कुल फ्री में दे दूंगा, और जो न्यूज़पेपर प्रीमियम थीम है ब्लॉगिंग के लिए वो भी मैं आपको बिल्कुल फ्री में दे दूंगा। बस आपको रेसिप्ट का स्क्रीनशॉट लेकर मुझे डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल आईडी पर मेल करना है, ठीक है। और गाइज अगर आपने पहले कभी होस्टिंग नहीं ली है वर्पेक्स से तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हो, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर इनकेस मैं कभी भूल गया अपलोड करते वक्त, एक या दो दिन बाद मैं अगर अपलोड करता हूं तो हो सकता है मैं भूल जाऊं ना, नेचुरल है, ठीक है। अगर ऐसा हो गया तो आप यूट्यूब पे ये कीवर्ड सर्च कर सकते हो, how to buy web hosting from Verpex, और आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा और आप इस वीडियो को देख के इसको फॉलो करते करते खरीद सकते हो। और सारा सब कुछ फंक्शनलिटी कैसे काम करती है, सारी चीजें कैसे यूज करते हैं, सब कुछ बताया मैंने इस वीडियो के अंदर। तीस मिनट का वीडियो है, सब कुछ कवर किया, ठीक है गाइस। तो कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके अभी पूछ सकते हो, वीडियो लाइक कर देना और चैनल को शेयर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियो जिनको आपको जरूर देखना चाहिए, उनको देखने के बाद आपको वर्डप्रेस से रिलेटेड जितने भी क्वेरीज है वो और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। तो गाइज अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।